नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel ज्ञान कामना पर। तो दोस्तों, राजस्थान पीटीटी एग्जाम 2023 की काउंसलिंग प्रोसेस है वो शुरू हो चुकी है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपको ये काउंसलिंग प्रोसेस है कहां से और कैसे करनी है, और काउंसलिंग करने से पहले आपको किन किन बातों को ध्यान में रखना है, और इसी के साथ इस काउंसलिंग प्रोसेस की कुछ खास बातें वो भी इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं। अगर आपको भी जानना है तो वीडियो के साथ वो आप बने रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि पीटीटी एग्जाम 2023 का फाइनल रिजल्ट है वो जारी हो चुका है टू ईयर बीएड वालों के लिए और फोर ईयर बीएड वालों के लिए। तो फिलहाल यहाँ पे काउंसलिंग रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस है वो शुरू हो चुकी है। अब दोस्तों, काउंसलिंग का रजिस्ट्रेशन करवाने से पहले आपको इसकी कुछ खास बातें हैं या काउंसलिंग से पहले की क्या बातें हैं जिनको आपको खास तौर पे ध्यान में रखना चाहिए, वो मैं आपको यहाँ पे बता देता हूं। तो दोस्तों, आपको यहाँ पे बताना चाहूंगा, देखिए काउंसलिंग में रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए आपको है पांच हजार रुपए की जो राशि है वो ऑनलाइन जमा करवानी पड़ेगी। जब तक आप पांच हजार रुपए की राशि फाइनल जमा नहीं करवाओगे तब तक यहाँ पे आप काउंसलिंग है वो फाइनल सबमिट नहीं कर पाओगे। तो इसका मतलब यही है कि काउंसलिंग के लिए आपको यहाँ पे पांच हजार रुपए की राशि वो जमा करवानी पड़ेगी। लेकिन यहाँ पे एक बात और आपको बताना चाहूंगा, देखिए मान लीजिए कल को आपको बीएड में कोई नंबर नहीं आता, जो भी आप कॉलेज चॉइस भरते हैं और नंबर नहीं आता है, तो ये पांच हजार रुपए की राशि है आपको वापस है वो रिफंड हो जाएगी। इस बात को भी आपको खास तौर पे वो ध्यान रखना है। चलिए, सबसे पहले तो मैं यहाँ पे देखिए टाइम फ्रेम के बारे में आपको बता देता हूं कि आप काउंसलिंग के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कैसे और कब तक है वो कर सकते हैं। तो दोस्तों देखिए, ऑनलाइन की जो यहाँ पे डेट रहेगी वो 25 जून से लेके 5 जुलाई 2023 तक वो रहने वाली है। कहने का मतलब है इसकी जो लास्ट डेट है वो 5 जुलाई 2023 है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे देखिए, जैसे मान लीजिए आपने काउंसलिंग के लिए पांच हजार रुपए की राशि जमा करवा दी, उसके बाद आपको कॉलेज की चॉइस है वो भरनी पड़ेगी, और कॉलेज की चॉइस भरने की जो डेट रहेगी वो 1 जुलाई से लेके 8 जुलाई 2023 तक वो रहने वाली है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे देखिए, जैसे आपने कॉलेज चॉइस भर दी, उसके बाद उनकी प्रथम लिस्ट है वो जारी होगी काउंसलिंग की कि आपको कौन सी कॉलेज मिली, तो उसकी जो लिस्ट है यहाँ पे 11 जुलाई 2023 को है वो जारी हो जाएगी। इसके बाद मान लीजिए आपको कोई भी कॉलेज है वो मिल गई, अब उस कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए आपको बाईस हजार रुपए की राशि है वो भी आपको ऑनलाइन वो जमा करवानी पड़ेगी, और ये जो डेट रहेगी एडमिशन के लिए वो 11 जुलाई से लेके 15 जुलाई 2023 के बीच में रहने वाली है। इसके बाद जब आप बाईस हजार रुपए की राशि जमा करवा देते हो तो उस कॉलेज के अंदर आपको है ऑनलाइन रिपोर्टिंग करनी पड़ेगी। तो ये रिपोर्टिंग का जो समय रहेगा वो 11 जुलाई से लेके 17 जुलाई 2023 तक वो रहने वाला है। अब यहाँ पे देखिए जो डॉक्यूमेंट है वो भी ऑफलाइन है, आपको जमा करवाने पड़ेंगे, ऑफलाइन है, आपको अपना जो एडमिशन है वो वेरीफाई करवाना पड़ेगा। इसके बारे में हम आगे बात करेंगे।
इसके बाद दोस्तों अगर मान लीजिए आपको ऐसा लगता है कि आपने काउंसलिंग करवाई और जो भी कॉलेज चॉइस भरी उसके अंदर आपका नंबर आ गया, अगर आप ये चाहते हो कि मैं यहाँ पे प्रवेश नहीं लेना चाहता हूँ, एडमिशन नहीं लेना चाहता हूँ, दूसरी कॉलेज में एडमिशन लेना चाहता हूँ, चाहे कारण कोई भी क्यों नहीं रहा हो, तो इसके लिए आप अपवर्ड मूवमेंट के लिए ऑनलाइन आवेदन वो कर सकते हो। तो अपवर्ड मूवमेंट के लिए ऑनलाइन आवेदन की जो रिपोर्टिंग की डेट रहेगी वो 13 जुलाई से लेकर 18 जुलाई 2023 तक रहेगी। इस बात को भी आपको खास तौर पे ध्यान रखना है। देखिए जब आपने फर्स्ट टाइम में यहाँ पे कॉलेज चॉइस भरी थी और उसके अंदर जितनी भी आपने कॉलेज भरी थी, तो यहाँ पे देखिए अपवर्ड मूवमेंट के दौरान है आप उन्हीं कॉलेज की चॉइस है वो भर सकते हो। हालांकि देखिए बाद में हो सकता है कि पीटीटी के द्वारा आपको नई कॉलेज भरने का मौका दे दिया जाए, वो एक बाद की बात है, लेकिन लास्ट में मौका मिलता बहुत समय जाके बाद में मिलता है। तो ऐसे में आप ये तसल्ली कर लीजिएगा कि आप कॉलेज चॉइस है वो कितनी कॉलेज है वो भरोगे, ठीक है। तो इस बात को आपको ध्यान रखना। उसके बाद यहाँ पे देखिए अपवर्ड मूवमेंट करने के बाद आपको जो कॉलेज मिल जाएगा वो यहाँ पे डेट रहेगी 24 जुलाई 2023 को, यानी इस डेट को है आपको पता लग जाएगा कि आपको कौन सी नई कॉलेज हो मिली। इसके बाद आपको नई वाली कॉलेज के अंदर है रिपोर्टिंग करनी पड़ेगी और रिपोर्टिंग की ये डेट रहेगी 25 जुलाई से लेकर 30 जुलाई 2023 के बीच में। तो दोस्तों ये तो है यहाँ पे टाइम फ्रेम, ठीक है। इस टाइम फ्रेम के हिसाब से है यहाँ पे पूरी प्रोसेस चलने वाली। लेकिन आपको बताना चाहूंगा देखिए डेट है वो बढ़ाई भी जा सकती है। अब जैसे जैसे यहाँ पे डेट बढ़ेगी ना, मान लीजिए रिपोर्टिंग की है या काउंसलिंग की है, डेट बढ़ गई यहाँ पे, तो काउंसलिंग की जैसे ही डेट बढ़ी तो सारी डेट है ऑटोमेटिक वो बढ़ जाएंगे। तो समय समय पर जो पीटीटी की ऑफिशियल वेबसाइट है उसके साथ आपको अपडेट रहना पड़ेगा, या फिर इसके लिए आप हमारी वेबसाइट पर भी विजिट कर सकते हो। हमारी वेबसाइट का नाम है W W dot Rajguruji dot com. यहाँ पे पीटीटी का एक लिंक आपको मिल जाएगा, यहाँ पर भी मैं अपडेट की जानकारी आपको समय समय पे है वो अपडेट है वो करवाता रहता हूँ। मर्जी आपकी है कि आपको अपडेट है वो कहाँ से लेना है। अब चलिए काउंसलिंग की और खास बातें आपको बताता हूँ। दोस्तों यहाँ पे मान लीजिएगा आपने यहाँ पे पांच हजार रुपए की राशि ऑनलाइन जमा करवा दी या काउंसलिंग के लिए आपने रजिस्ट्रेशन कर दिया, और जितने भी आपने यहाँ पे कॉलेज चॉइस भरी उनमें से एक भी कॉलेज के अंदर यदि आपका नंबर नहीं आया है तो आपको ये पांच हजार रुपए की राशि है वापस आपके बैंक अकाउंट में है वो लौटा दी जाएगी। यहाँ पे केवल दो सौ रुपए का चार्ज है वो काटा जाएगा, बाकी यहाँ पे चार हजार आठ सौ रुपए हैं आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करवा दिए जाएंगे। और इसके लिए देखिए रिफंड के लिए अलग से ऑनलाइन आवेदन प्रोसेस है वो शुरू होती है, जो कि बहुत ही लास्ट में होती है, जिसके लिए आपको वेट करना पड़ेगा। इसके बारे में समय समय पे हम अपडेट की जानकारी आपको देते रहेंगे। चलिए इसके बाद दोस्तों मान लीजिए आपने पांच हजार रुपए की राशि भी जमा करवा दी, बाईस हजार रुपए की राशि भी जमा करवा दी, ठीक है, और ऑनलाइन आपने कॉलेज की रिपोर्टिंग भी कर दी, फिर आपका मूड बन गया नहीं यार मुझे तो ये बीएड नहीं करनी है। तो ऐसे में देखिए आपको बताना चाहूंगा, अगर मान लीजिए आप बीएड नहीं करना चाहते हैं, आपने टोटल फीस जमा करवा दी, फिर आपका मूड बदल गया, तो यहां पे देखिए आपको कॉलेज में व्यक्तिगत जाके अपने एडमिशन को वेरीफाई नहीं करवाना है। क्योंकि मान लीजिए यहाँ पे आप कॉलेज में व्यक्तिगत जाके अपने एडमिशन को वेरीफाई करवा देते हो, दस्तावेज आप जमा करवा देते हो, तो भैया उसके बाद है आपको कोई भी रिफंड नहीं होगी। इस बात को आपको खास तौर पे ध्यान रखना। ये फीस तभी रिफंड होती है जब आप कॉलेज के अंदर जाते ही नहीं हो, चाहे कारण कुछ भी क्यों ना रहो, इस बात को आपको ध्यान रखना है। तो इस दौरान यहाँ पे देखिए आपकी जो चार हजार आठ सौ रुपये आपको मिल जाएंगे, प्लस आपकी जो बाईस हजार रुपये आपने जो फीस जमा करवाई थी वो भी आपको वापस वो रिफंड हो जाएगी। इसके लिए अलग से प्रोसेस है वो चलने वाली है। तो इन बातों को आपको खास तौर पे वो ध्यान रखना। अब दोस्तों चलिए मैं आपको बताता हूं कि आपको काउंसलिंग के लिए प्रोसेस कहां से और कैसे करना है। तो दोस्तों ये जो काम है आप अपने मोबाइल से या घर के कंप्यूटर, लैपटॉप, पीसी से आप कर सकते हैं, बशर्ते आपके पास है ऑनलाइन पेमेंट जमा करवाने की कोई सुविधा होना चाहिए, जैसे नेट बैंकिंग है, गूगल पे है, फोन पे है, वगैरह वगैरह, ठीक है। तो सबसे पहले तो दोस्तों आपको जो पीटीटी की जो ऑफिशियल वेबसाइट है इसी पे आना है काउंसलिंग रजिस्ट्रेशन के लिए। तो देखिए पीटीटी की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो है P T T double G T U dot com. केवल आपको इसी वेबसाइट के माध्यम से है अपनी काउंसलिंग करवानी है, किसी दूसरी वेबसाइट के माध्यम से आपको नहीं करवानी है। दोस्तों अगर आप मान लीजिए यहाँ पे देखिए गूगल पे यहाँ पे पीटीटी 2023 यहाँ पे इस तरह से लिखते हो तो, तो काफी सारी वेबसाइट है आपके सामने आ जाती है। तो देखिए कई बार ऐसा होता है, हालांकि फिलहाल तो देखिए ऑफिशियल वेबसाइट सबसे टॉप पे आ रखी है, इसके अलावा देखिए एक ये वेबसाइट आ रखी है, इसके अलावा ये वेबसाइट आ रखी है, और भी बहुत सारी वेबसाइट आपको देखने को मिल सकती है, लेकिन इन किसी भी वेबसाइट पे आपको यहाँ पे विजिट नहीं करना है क्योंकि कुछ वेबसाइट है वो फेक होती है। लास्ट सेशन की बात करें तो कुछ साथी इस फ्रॉड चक्कर में वो फंस गए, दूसरी वेबसाइट पे जाके पांच हजार रुपए की राशि जमा करवा दी, ना तो उनका एडमिशन हुआ और वो पांच हजार रुपए भी है वो उनके है वो चले गए। तो इन बातों का आपको खास तौर पर ध्यान रखना है। तो कहने का मतलब यही है कि आपको पीटीटी की ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको आना है, ठीक है। अब यहां पर आने के बाद देखिए आपके सामने दो लिंक है वो दिखाई देंगे। यदि आप फोर ईयर बीएड के लिए अप्लाई किया है तो आपको इस वाले लिंक पे क्लिक करना है, और टू ईयर बीएड के लिए अप्लाई किया है तो आपको इस वाले लिंक पे क्लिक करना है। बस दोनों में जो प्रोसेस है वो सेम की सेम है, कोई अलग नहीं है। बस फर्क तो इतना है, यहाँ पे देखिए थोड़ी सी अपनी जो क्लास है कॉलेज उसका फर्क है, क्योंकि ये ट्वेल्थ लेवल के लिए होती है और ये कॉलेज लेवल के लिए होती है, है ना। तो इस बात को आपको ध्यान रखना, बाकी कोई ज्यादा डिफरेंस नहीं इन दोनों में। तो यहाँ पे देखिए जैसे आप किसी एक लिंक पे क्लिक करोगे तो लिंक पे क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे आपको है वो लिंक मिल जाएगा। ये देखिए रजिस्टर फॉर काउंसलिंग, आपको इस लिंक पे वो क्लिक करना है। अब जैसे आप इस लिंक पे क्लिक करोगे तो देखिए इस तरह से एक नया पेज है वो ओपन हो जाएगा। अब सबसे पहले तो आपको यहाँ पे अपनी डिटेल है वो डालनी है, जैसे आपके रोल नंबर है, आपकी काउंसलिंग आईडी। अब ये काउंसलिंग आईडी है आपको कहाँ मिलेगी, तो दोस्तों ये जो काउंसलिंग आईडी है आपने जो अपना रिजल्ट देखा ना, तो उस रिजल्ट के ऊपर ही ये जानकारी आपको मिल जाती है। चलिए मैं यहाँ पे आपको है वो दिखा देता हूँ रिजल्ट। देखिए ये रिजल्ट है और यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है काउंसलिंग आईडी, ठीक है ना, और यहाँ पे ये नंबर आपको देखने को मिल जाते हैं। तो ये होती है वो काउंसलिंग आईडी, ये आपको यहाँ पे है वो डालना, ठीक है। उसके बाद आपका नाम आपको डालना है, अपनी माता का नाम आपको डालना है और आपकी डीओबी आपको यहाँ पे डालना है। और डेटा बिल्कुल सही सही डालना है। जिस समय आपने ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरा था ना, सेम का सेम आपको वही भरना है। कई बार ऐसा होता है कि ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरते समय है हमारी डीओबी गलत हो गई या फिर अपने नाम की स्पेलिंग गलत हो गई, तो यहाँ पे जो आपने आवेदन के समय जो डाटा डाला ना, सेम का सेम वही डाला।
अगर यहाँ पे अब आप सही डाटा डालते हो या पहले गलत हो गया था और अब सही डालोगे ना तो ये आगे नहीं बढ़ेगा। तो जो आवेदन के समय डिटेल आपने भरी ना, केवल वही आपको यहाँ पे डालना, ठीक है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए आपको पेमेंट का ऑप्शन नजर आ रखा है, इस पर आपको क्लिक करना। यदि आप ऑफलाइन चालान जमा करवाना चाहते हैं पांच हजार रुपए का किसी ई मित्र की सहायता से, तो यहाँ पे आपको ई मित्र चालान वाला ऑप्शन है वो सिलेक्ट करना है और लास्ट में ये चालान है आपको प्रिंट करके है ई मित्र पे आपको जमा करवाना पड़ेगा। अगर आप ऐसा चाहते हो कि नहीं मैं कहीं पर नहीं जाऊंगा, मेरे पास ऑनलाइन पेमेंट करवाने की सुविधा है, नेट बैंकिंग है, क्यूआर कोड है, यूपीआई है, गूगल पे है, फोन पे वगैरह वगैरह, उसी के द्वारा अगर आप करना चाहते हो तो आपको ऑनलाइन आईसीआईसीआई बैंक है वाले लिंक पे आपको क्लिक करना। अब इसका मतलब ये नहीं है कि आपके पास है आईसीआईसीआई बैंक का अकाउंट होना जरूरी नहीं, कोई भी बैंक हो, किसी भी बैंक से आप यहाँ पे पेमेंट कर सकते हो। यहाँ पे बैंक सेलेक्ट करके आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद सबसे पहले आपको एक नया जो पासवर्ड है वो आपको जनरेट करना पड़ेगा और ये जो पासवर्ड है आपको भविष्य के लिए संभाल कर रखना है, क्योंकि जब भी आप आगे अपनी काउंसलिंग को लेकर कोई भी काम करोगे, जैसे कॉलेज चॉइस का भरना है, कॉलेज में रिपोर्टिंग करना है, डॉक्यूमेंट ऑनलाइन अपलोड करने हैं वगैरह वगैरह, तो उस समय आपको यही पासवर्ड है वो काम में आने वाले हैं। तो पासवर्ड को आपको संभाल के रखना है, इस बात को आपको खास तौर पर ध्यान रखना है। अब दोस्तों फाइनली मान लेते हैं कि आपने अपनी डिटेल भर दी, अपनी बैंक की डिटेल आपने यहाँ पे भर दी और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए आपको पांच हजार रुपए की राशि जमा करवानी पड़ती है। और जब पांच हजार रुपए की राशि यहाँ पे फाइनल सबमिट हो जाती है तो यहाँ पे देखिए कॉलेज चॉइस आपको भरनी होती है। अब कॉलेज चॉइस आपको बाद में भरना पड़ेगा, यानी पहले आपको काउंसलिंग का रजिस्ट्रेशन करना होगा, पांच हजार रुपए की राशि जमा करवानी होगी, उसके बाद आपको कॉलेज चॉइस भरना होगा। और कॉलेज चॉइस भरने के लिए देखिए आपको यहाँ पे लिंक है वो प्रोवाइड है वो करवा दिए जाएंगे। हालांकि देखिए फिलहाल की स्थिति के अंदर जब मैं ये 26 जून को वीडियो बना रहा हूं, फिलहाल की स्थिति के अंदर यहां पर आपको कोई भी लिंक है वो देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि आपको जो टाइम फ्रेम दिया गया है वो टाइम फ्रेम आपको खास तौर पे ध्यान रखना है। मैं आपको यहाँ पे एक बार फिर से वो दिखा देता हूं, वरना आप कंफ्यूज हो जाओगे। आप यहाँ पे देख सकते हो कॉलेज चॉइस भरना यानी ऑनलाइन विकल्प भरना, तो ये डेट रहेगी 1 जुलाई से लेके 8 जुलाई 2023 के बीच में। यानी यहाँ पे जो लिंक एक्टिव होने वाला है वो 1 जुलाई को एक्टिव होने वाला है, इस बात को आपको खास तौर पे वो ध्यान रखना है। तो इसके लिए आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, जैसे जैसे इसका टाइम आता रहेगा वैसे वैसे आपके लिए वीडियो है मैं प्रोवाइड है वो करवाता रहूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मैंने इस काउंसलिंग को लेके कुछ बेसिक जानकारी आपको यहाँ पे बताई है। यदि आपको काउंसलिंग के लिए रजिस्ट्रेशन करना है, कॉलेज चॉइस भरना है, तो इसके लिए हमारी अलग से वीडियो है, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके वो देख लीजिएगा। बस दोस्तों इस प्रकार से है आप काउंसलिंग प्रोसेस कर सकते हो और इन बातों को आपको खास तौर पे ध्यान रखना। तो आशा रखता हूं कि शायद ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। इसके अलावा काउंसलिंग को लेकर यदि आपके और भी कोई सवाल है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपकी पूरी हेल्प करने की कोशिश करूंगा। अगर वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी तो लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ वो शेयर करना। और इसी प्रकार से नई नई वीडियो की अपडेट की जानकारी चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा के ऑल नोटिफिकेशन उसे भी ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी हम हमारे चैनल पे कोई नया वीडियो अपलोड करें तो उसका एक नोटिफिकेशन है आप तक वो पहुंच जाए। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगले एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।